Hello everyone, welcome to Ssc Scholars. So guys, Airforce XY group के लिए हम प्रैक्टिस सेट्स कर रहे थे और आज हम करने वाले हैं इंग्लिश का प्रैक्टिस सेट नंबर 16। कोशिश कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने की, एंड अगर आपको ये सेशन थोड़ा भी हेल्पफुल लगता है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। स्टार्ट करते हैं। डायरेक्शन 1 2 3 है, choose the most appropriate response for each question. Number 1 is absolve is a synonym of. Absolve का सिनोनिम बताना है तो इसका सिनोनिम हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी एक्विट, क्योंकि दोनों का मतलब है दोषमुक्त करना या फिर बरी करना। Then number 2 is the word toil means. तो टॉयल का मतलब होता है कठिन परिश्रम या फिर कड़ी मेहनत, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं हम हार्ड वर्क या फिर वर्क हार्ड। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। टॉयल का मतलब क्या है? वर्क हार्ड, यानी कि कठिन परिश्रम या फिर कड़ी मेहनत। Number 3 is the word opposite in meaning to altruistic is. Altruistic का अपोजिट मीनिंग बताना है। तो अल्ट्रुइस्टिक का मतलब क्या होता है? हम किसी ऐसे पर्सन को अल्ट्रुइस्टिक बोलते हैं जो कि दूसरों के बारे में सोचता है, दूसरों की भलाई के बारे में सोचता है खुद से पहले, ठीक है। बाकी सब जितने भी पर्सन्स हैं, फॉर एग्जांपल आपके जो फैमिली में आपकी मदर हैं, वो अपने बारे में नहीं सोचती बल्कि फैमिली के जो अदर मेंबर्स हैं उनके बारे में सोचती हैं, उनके भले के बारे में सोचती हैं। तो वो क्या है, एक अल्ट्रुइस्टिक लेडी है, एक अल्ट्रुइस्टिक विमेन है। तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? एक ऐसा पर्सन जो कि सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचता है, और उसको हम क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं सेल्फिश, यानी कि मतलब ही इंसान जो सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में, सेल्फ के बारे में सोचता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा, सेल्फिश। इसके बाद डायरेक्शन 4 टू 5 आपका वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है। Number 4 is a person who consumes human flesh, यानी कि एक इंसान जो कि ह्यूमन फ्लैश को कंज्यूम करता है, यानी कि मनुष्य का जो, मानव का जो आपका फ्लैश है, जो मांस है, उसको खाता है, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं कैनिबल। अब एक चीज़ आपको कंफ्यूज करेगी, कार्निवोर और कैनिबल। तो देखिए कार्निवोर क्या है, कार्निवोर भी मांस खाता है, लेकिन ये बेसिकली एनिमल्स के लिए यूज़ किया जाता है। ऐसे एनिमल्स जो कि मांस खाते हैं, फ्लैश खाते हैं, उनको हम बोलते हैं कार्निवोर। बट अगर किसी पर्सन की बात की जाए, एक पर्सन जो कि ह्यूमंस का ही फ्लैश खाता है, यानी मनुष्य का, मानव का जो है वो मांस खाता है, उसको बोलते हैं cannibal. Clear? Option number B आपका करेक्ट हो जाएगा। एनिमल्स के लिए कार्निवोर और ह्यूमंस के लिए, पर्सन्स के लिए cannibal. Number 5 is detailed plan of a journey, यानी कि आप कहीं यात्रा पर जा रहे हैं, किसी जर्नी पर जा रहे हैं, तो उसका जो डिटेल्ड प्लान है, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं इटिनरी।
इटिनरेरी। क्लियर? यानी कि यात्रा कार्यक्रम का जो पूरा डिटेल है उस डिटेल्ड प्लान को बोलते हैं itinerary. Clear? Number 6 is choose the correctly spelled word. तो मेंटेनेंस की स्पेलिंग आपको बतानी है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इसके बाद नंबर 7 आपका है स्पेलिंग टेस्ट से, ये भी यहाँ पर आपको बतानी कन्वीवेंस की स्पेलिंग। तो कन्वीवेंस की स्पेलिंग मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, C O double N I V A N C E, connivance. इसके बाद नंबर 8 आपका है द डायरेक्ट स्पीच ऑफ। तो यहाँ पर देखिए आपको एक सेंटेंस दिया गया है और इसका आपको डायरेक्ट स्पीच में कन्वर्जन करना है, इसको ट्रांसफॉर्म करना है। सेंटेंस आपका है I asked my brother if he had returned the money to his friend. तो इसका डायरेक्ट स्पीच क्या हो जाएगा, I said to my brother, और आगे की जो रिपोर्टेड स्पीच होती है वो आपको यहाँ पर चूज करनी है इन ऑप्शंस में से। तो एक चीज़ आप देखेंगे यहाँ पर आया आस्क्ड, तो यानी कि जो रिपोर्टेड स्पीच होगी वो आपका एक क्वेश्चन होगा, क्वेश्चनिंग सेंटेंस होगा, तो यानी कि क्वेश्चन मार्क भी आएगा। यानी या तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है या फिर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, सी गलत हो गया, डी गलत हो गया। अब ए और बी में से चूज करना है, तो एक चीज़ देखिए यहाँ पर आपका जो सेंटेंस है वो आपका कौन सी टेंस में, हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म यहाँ पर आई है, तो यानी कि आपका पास्ट परफेक्ट टेंस यहाँ पर यूज की गई है। Clear? Past perfect tense use की गई है इनडायरेक्ट में, यानी कि डायरेक्ट कैसा होगा, पास्ट। क्लियर? जब आप डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में जाते हैं तो पास्ट टेंस चेंज होती है पास्ट परफेक्ट में। अब आप उल्टा कर रहे हैं तो पास्ट परफेक्ट चेंज हो जाएगी पास्ट में, यानी कि आपका जो हैड रिटर्न्ड है ये क्या बन जाएगा, वर्ब की सेकंड फॉर्म, यानी कि रिटर्न्ड। तो ऑप्शन नंबर बी आपका इस हिसाब से करेक्ट हो गया, have you returned the money to your friend. Clear? Option number A गलत क्यों है, क्योंकि यहाँ पर रिटर्न आया है जो कि इस सेंटेंस को प्रेजेंट का बना देता है, तो ये चीज़ आप याद रखिए। उसके बाद में यहाँ पर हिज की भी मिस्टेक थी, तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो गया। इसके बाद नंबर 9 है what does the phrase look into mean. तो लुक इनटू एक फ्रेज है, इसका मतलब आपको बताना है। तो लुक इनटू का मतलब होता है इन्वेस्टिगेशन करना, टू इन्वेस्टिगेट। ठीक है, यहाँ पर कुछ भी अलग मीनिंग नहीं हो सकता, जैसे कि टू क्वेश्चन या टेक केयर ऑफ, ये ऑप्शंस नहीं होंगे। लुक इनटू का सीधा सा मतलब है टू इन्वेस्टिगेट। जैसे कि हम बोलते हैं police was, uh, police will look into the matter, यानी कि पुलिस क्या करेगी, मैटर की इन्वेस्टिगेशन करेगी, इन्वेस्टिगेट मैटर को करेगी। इसके बाद डायरेक्शन 10 टू 11 आपका है sentence improvement. Number 10 is the newspaper report of the killing verified with the police findings. तो एक चीज याद रखिए, यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर जो न्यूज़पेपर की रिपोर्ट है उसको वेरीफाई करने की बात की जा रही है कि वो जो वो जो है वो वेरीफाई की गई है किसके द्वारा, पुलिस फाइंडिंग्स के द्वारा, यानी पुलिस को जो सबूत वगैरह मिले हैं उससे वो वेरीफाइड है। तो एक चीज़ याद रखिए, कोई भी न्यूज़ है, कोई भी न्यूज़ को हमेशा कंफर्म किया जाता है, वेरीफाई नहीं किया जाता, ना ही ऑथेंटिकेट किया जाता और ना ही कोरेबोरेट किया जाता। तो याद रखिए कोई भी न्यूज़ है, किसी भी तरह की न्यूज़ को हमेशा क्या किया जाता है, कंफर्म। तो यानी कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, the newspaper report of the killing confirmed with the police findings. Clear. Number 11 है the saint said that man are mortal. तो एक चीज याद रखिए, ये क्या है, ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, ठीक है, एक यूनिवर्सल ट्रूथ है। और यूनिवर्सल ट्रूथ जो है वो भी यहाँ पर आपका यूज किया गया मैन। तो यहाँ पर मैन का मतलब एक दो आदमी नहीं है, ठीक है, मैन का मतलब यहाँ पर एक आदमी नहीं है, बल्कि ये क्या कर रहा है, पूरी जो मनुष्य जाति है उसको यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, पूरी जो मानव जाति है, जो मनुष्य जाति है उसको ये रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पर ये एज ए सिंगुलर यूज किया गया है। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा आपका, अगर ये सिंगुलर है तो आपकी हेल्पिंग वर्ब भी सिंगुलर आएगी, यानी कि the saint said that man is mortal, ये होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, the saint said that man is mortal. इसके बाद डायरेक्शन 12 टू 15 है आपका fillers. Number 12 is the dash of the middle school is a woman of dash. तो यहाँ पर आपके देखिए दो वर्ड्स यूज किए गए हैं, प्रिंसिपल और प्रिंसिपल। दोनों में अंतर क्या है, एक है आपका पी ए एल वाला और दूसरा है पी एल ई वाला। तो एक चीज याद रखिए, देखिए प्रिंसिपल जब पी ए एल आएगा, ठीक है, जैसे ये पी ए एल आएगा तो इसका मतलब है आपके प्रधानाचार्य या फिर प्रधान अध्यापक, क्योंकि आपने देखा होगा जो आपके प्रिंसिपल होते हैं स्कूल के, ज़्यादातर उनके नाम के एंड में पाल आता है, ठीक है, जैसे ऋषि पाल वगैरह, इस तरीके से उनके नाम होते हैं। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं कि अगर लास्ट में पाल आए तो यानी कि वो आपके स्कूल का जो है, अ, प्रधानाचार्य हैं या फिर प्रधान अध्यापक हैं। वहीं अगर पी एल ई आ जाए एंड में तो उसका मतलब है सिद्धांत या फिर नियम। क्लियर। तो यहाँ पर क्या होगा, देखिए मिडिल स्कूल के जो प्रिंसिपल है यानी कि प्रधानाचार्य या फिर प्रधान अध्यापक, तो यानी कि जो फर्स्ट फिलर है इसमें पी ए एल पाल वाला आएगा क्योंकि प्रधानाचार्य की बात की जा रही है। तो यानी कि या तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी या फिर हो जाएगा बी। अब यहाँ पर प्रिंसिपल्स लिखा है तो प्रिंसिपल्स नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर सिंगुलर की बात की जा रही है, ठीक है, इज, ठीक है, तो सिंगुलर है तो यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। यहाँ पर आपका आएगा प्रिंसिपल पी ए एल वाला और यहाँ पर आएगा प्रिंसिपल पी एल ई वाला, यानी कि जो मिडिल स्कूल के प्रधानाचार्य हैं वो एक सिद्धांत की या फिर कहिए नियम के अनुसार चलने वाली लेडी हैं, ये यहाँ पर कहा जा रहा है। क्लियर।
इसके बाद आपका 13 है student parking should be dash. Next है student should not be charge to buy parking stickers, यानी कि जो स्टूडेंट पार्किंग है वो कैसी होनी चाहिए। तो ऑप्शंस आपके देखिए फाइंड, कॉस्टली, फ्री या फिर चीप। अब ये आप कैसे डिसाइड करेंगे, अपनी मर्जी से डिसाइड नहीं करेंगे। आपको लग रहा है कि फ्री होनी चाहिए तो आपने फ्री टिक कर दिया, नहीं, आगे का सेंटेंस पढ़िए उसके हिसाब से आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो आगे लिखा है student should not be charge to buy parking stickers. Parking stickers का मतलब है पार्किंग टोकन्स वगैरह एक तरीके से। तो बोला जा रहा है कि स्टूडेंट्स को पार्किंग स्टिकर्स खरीदने का कोई भी चार्ज नहीं होना चाहिए, ठीक है, उनसे कुछ भी चार्ज नहीं किया जाना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए कुछ भी चार्ज नहीं लिया जाना चाहिए, यानी ये क्या चाह रहे हैं कि स्टूडेंट्स के लिए बिल्कुल फ्री हो जाए, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा, फ्री। क्लियर। अगर यहाँ पर बोलता कि student should be charge less, यानी कि कम चार्ज किया जाना चाहिए, तो इसका मतलब है कि स्टूडेंट पार्किंग जो है वो थोड़ी सी चीप होनी चाहिए। अगर बोलता ज़्यादा चार्ज करना चाहिए तो कॉस्टली। क्लियर। इस तरीके से आप ऑप्शंस को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद नंबर 14 आपका है if you have roses growing in your garden, यानी अगर तुम्हारे गार्डन में गुलाब खिल रहे हैं, you can make a lovely dash of flowers at home, तो तुम एक बहुत ही सुंदर फ्लावर्स का डैश घर पर बना सकती हो। तो देखिए तुम्हारे जो गार्डन में है, अगर तुम्हारे गार्डन में गुलाब खिले हुए हैं तो उनका क्या बनाया जा सकता है। तो देखिए सभी ऑप्शंस में एक चीज़ बहुत क्लियर है, बकेट, और बकेट का मतलब होता है गुलदस्ता। तो यहाँ पर बहुत ही क्लेवरली एग्जामिनर ने क्या किया है, फिलर्स में आपको स्पेलिंग टेस्ट दे दी। तो बकेट की स्पेलिंग बतानी है, तो बकेट की स्पेलिंग होती है आपकी B O U Q U E T, यानी कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, बकेट यानी कि गुलदस्ता। तो अगर तुम्हारे गार्डन में गुलाब खिले हुए हैं तो तुम एक बहुत ही सुंदर बकेट फ्लावर्स का गुलदस्ता बना सकते हो घर पे। इसके बाद नंबर 15 है do they live in dash United Kingdom और समवेयर एल्स, यानी कि वो यूनाइटेड किंगडम में रहते हैं या फिर कहीं और। तो एक चीज़ याद रखिए, यहाँ पर आर्टिकल फिट करना है आपको। तो यहाँ पर आया यूनाइटेड किंगडम जो कि एक कंट्री का नाम है। अब एक चीज़ याद रखिए, अगर किसी कंट्री का नाम यूज़ किया जाता है तो उसके पहले आर्टिकल दा का यूज़ नहीं होता, ठीक है। ये चीज़ आपने पढ़ी है, किसी भी कंट्री से पहले आर्टिकल का यूज़ नहीं होता। बट अगर इस तरीके से आ जाए, देखिए यूनाइटेड, जैसे यूनाइटेड किंगडम है तो ये काफ़ी सारी कंट्रीज से मिलकर बना है, काफ़ी सारे स्टेट्स से मिलकर बना है। तो इस टाइप के कंट्रीज जो कि काफ़ी सारी स्टेट्स, काफ़ी सारी कंट्रीज से मिलकर बनते हैं, उनके साथ में हम आर्टिकल दा का यूज़ करते हैं। तो यानी कि यहाँ पर आ जाएगा do they live in the United Kingdom और समवेयर एल्स। जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, तो यूनाइटेड वगैरह करके जो भी आता है आपका, उसके साथ में आप दा का यूज करेंगे।
Then direction 16 to 17 आपका make the passive of the given sentences, passive voice बनानी है। Number 16 is who gave you ice cream, यानी तुम्हें आइसक्रीम किसने दी थी, ये सेंटेंस है। अब एक चीज़ याद रखिए, ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है और हु से स्टार्ट हो रहा है, तो जब भी आपका सेंटेंस हु से स्टार्ट होगा और उसका पैसिव बनाना है तो पैसिव बनेगा आपका बाय हुम से। क्लियर, बाय हुम से। तो यानी ऑप्शन नंबर ए गलत हो गया, ऑप्शन नंबर डी गलत हो गया, या तो आपका बी आएगा या फिर सी आएगा। तो एक चीज़ देखें यहाँ पर, अगर बी ऑप्शन की बात करूं, by whom were you given the ice cream, तो क्योंकि क्वेश्चन सेंटेंस है आपका, इंटरोगेटिव सेंटेंस है, तो आपकी जो हेल्पिंग वर्ब है वो सब्जेक्ट से पहले आएगी, इसीलिए आपकी जो वर्ब है वो यू से पहले आई। अब देखना ये है कि क्या वर्ब सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग फिट है, तो सब्जेक्ट आपका यू है जो कि प्लूरल है, तो वर्ब भी आपकी प्लूरल लगी हुई है वर, यानी कि बी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सी ऑप्शन की बात करूं तो यहाँ पर वॉज आया है जो कि सिंगुलर है और सब्जेक्ट आपका प्लूरल है, तो गलत हो गया। बी ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नंबर 17 है we should not encourage indiscipline, तो यहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट है इनडिसिप्लिन, ये सब्जेक्ट बन जाएगा। इसके बाद शुड आएगा आपका और यहाँ पर इसके बाद क्या आ जाएगा नॉट, तो इनडिसिप्लिन शुड नॉट, इतना तो कंफर्म है, यानी ऑप्शन नंबर ए तो आपका पहले ही गलत हो गया। बचते हैं तीन ऑप्शंस, इनमें से देखिए कौन सा सही होगा। तो जो आपका पहला सेंटेंस है यानी कि जो आपका बी ऑप्शन है इसमें आया है बी, तो बी यहाँ पर आ सकता है, बीइंग नहीं आ सकता क्योंकि सेंटेंस कंटिन्यूअस का नहीं है, बीन नहीं आ सकता क्योंकि सेंटेंस जो है आपका ये परफेक्ट का नहीं है, तो यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट हो गया। Indiscipline should not be encouraged by us, we का जब आप ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो वी का ऑब्जेक्टिव केस होता है अस। इसके बाद नंबर 18 है form a noun from the given word, तो वर्ड है आपका एग्रेसिव, एग्रेसिव का आपको नाउन बनाना है, तो एग्रेसिव का मतलब होता है आक्रामक, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव फॉर्म में आ जाना, तो एग्रेसिव का नाउन हो जाएगा एग्रेसर, क्योंकि एग्रेसर का मतलब भी क्या होता है आक्रामक। क्लियर। अगर बात करता हूं मैं एग्रेशन की, तो काफ़ी स्टूडेंट्स को डाउट होगा कि यहाँ पर एग्रेसिव का जो नाउन है वो एग्रेशन होगा, बट एक चीज़ याद रखिए, एग्रेसर का मतलब है आक्रामक और एग्रेशन का मतलब है आक्रमण यानी कि अटैक, तो दोनों का जो मतलब है वो बिल्कुल ही डिफरेंट है। इसके बाद डायरेक्शन 19 टू 20 आपका है error spotting. Number 19 is the students were waiting for the arrival of the chief guest. तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका एक यूज किया गया है वर्ड अवेटिंग फॉर।
तो यहाँ पर या तो आप फोर का यूज़ नहीं करेंगे तब आपका सेंटेंस करेक्ट है, या फिर यहाँ पर अवेटिंग नहीं होगा वेट होगा, ठीक है, वेटिंग। तो या तो अवेटिंग हटा दीजिए, वेटिंग लगा दो यहाँ पर, या फिर यहाँ से फोर हटा दीजिए, क्योंकि देखिए अवेटिंग का मतलब, अवेटिंग जो आपका बना है ये बना है वेट फोर से, तो इसी के अंदर फोर आ गया तो आप दोबारा फोर क्यों यूज़ कर रहे हैं। तो बी पार्ट में आपका एरर है, ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर करेक्ट हो गया। या तो फोर हटा दीजिए या फिर अवेटिंग की जगह वेटिंग कर दीजिए। नंबर ट्वेंटी आपका है Henry asked his wife what had she prepared for dinner that night. तो यहाँ पर एक चीज़ आप देखिए, जो आपका सेंटेंस है यहाँ पर कोई भी क्वेश्चन मार्क नहीं लगा हुआ है और इवन जो आपका सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है वो भी बहुत ही एक सिंपल सेंटेंस की तरह स्टार्ट हो रहा है। तो ये जो सेंटेंस है ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस तो है नहीं, तो यहाँ पर आपने जो ये किया है वर्ब पहले आ गई और सब्जेक्ट बाद में, ये यहाँ पर गलत हो जाएगा, क्योंकि इसकी वजह से ये सेंटेंस इंटेरोगेटिव बनता है और ये सेंटेंस क्योंकि सिंपल है तो आपकी पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर वर्ब आएगा और फिर ऑब्जेक्ट। सिंपल सेंटेंस ऐसे ही तो होता है, जो एक पॉजिटिव सेंटेंस होता है उसका स्ट्रक्चर होता है subject plus verb plus object. तो यानी कि आपका जो हेड है वो शी के बाद आएगा, यानी बी पार्ट में एरर है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो गया। सो ये था आपका practice set number 16। I hope सभी क्वेश्चंस आपको समझ आए होंगे। फिर भी अगर कोई डाउट बचता है then comment box is yours. आज के सेशन में इतना ही रखते हैं। Thank you.